नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने जा रहे हैं और आज हम देखते हैं कि क्या ishwar आपके साथ है। ठीक है, जिस भगवान पर आप इतना विश्वास करते हो, जिस डिवाइन को आप इतना मानते हो, जिस सुप्रीम पावर पर आपका विश्वास है, क्या वो आपके साथ है भी या नहीं। ठीक है, तो ये हम बहुत ही हटके रीडिंग करने वाले हैं, लाइक तो बनता है। ठीक है, तो कोशिश करते जानने की कि ऐसे कौन से संकेत हैं, अगर वो संकेत आपको मिल रहे हैं तो डेफिनेटली ishwar आपके साथ है। ठीक है, तो देखते हैं क्या कुछ संकेत आते हैं यहाँ पर। अगर आपके साथ मैच हो जाते हैं, उसमें से एक दो भी मैच हो जाते हैं, तो ये बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है कि भगवान हमेशा आपके साथ है। तो आप जिस भी शक्ति को मानते हो, ठीक है, रिलीजन कोई भी हो, भगवान है, और भले नाम अलग हो सकते हैं लेकिन वो शक्ति तो एक ही है। तो आप जिस भी शक्ति को मानते हो, जिस भी भगवान को मानते हो, उस भगवान का ध्यान कीजिएगा। हम देखते हैं कि क्या ishwar आपके साथ है, कोशिश करते हैं जानने की। नाइट ऑफ पेंटाकल्स, चीज़ें रुक सी गई है। कभी भी आप कुछ भी करने जाते हो तो आपको ऐसा लगता है कि इतनी ज़्यादा रुकावटें क्यों है, इतने ऑब्स्टिकल्स क्यों है आपके काम में। फाइनेंशियल प्रॉब्लम आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत देखे होंगे। ठीक है, यहाँ पर जो संकेत आएंगे मैं आपको बताऊंगी। ठीक है, उसमें से अब आप देख लो कितने ज़्यादा मैच होते हैं आपके साथ। तो आपकी ज़िंदगी में फाइनेंशियल प्रॉब्लम से आपको बहुत जूझना पड़ा है, या तो ये पास्ट की एनर्जी हो सकती है या ये वर्तमान की एनर्जी हो सकती है। ठीक है, तो आप एक ऐसे इंसान हो कि आपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा देखे हैं और आपके जो भी काम आप करना चाहते थे वो काम रुक रुक से होते थे। ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने डिसाइड किया और तुरंत आपका काम बन गया, ऐसा कभी हुआ नहीं आपके साथ। आपने बहुत ज़्यादा दुख सहे हैं अपनी ज़िंदगी में, बहुत ज़्यादा दुख, इतना ज़्यादा दुख कि वो दुख एकदम चरम सीमा पर होगा। मतलब आपको ऐसा लगा होगा कि अब इससे बुरा क्या हो सकता है आपकी ज़िंदगी में, इतना ज़्यादा दुख आपने सहा है। ठीक है, ये कुछ संकेत हैं ishwar आपके साथ है। आपने देखा होगा कि जो संत महात्मा हुए पहले, उनके ज़िंदगी में भी कितने दुख थे। हमेशा अच्छे लोगों के साथ ही बुरा होता है। भगवान बार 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 हमारे जैसे कि परीक्षाएं लेते रहते हैं। और ये दुख अगर आपने सहा है, किसने धोखाधड़ी की है, बहुत ज़्यादा दर्द आपकी ज़िंदगी में आपने देखा है, तो भगवान आपके साथ है। क्योंकि भगवान आपकी परीक्षाएं हमेशा लेते हैं, वो हमेशा आपको आजमाते हैं और ऐसा नहीं कि वो आपको अकेला कर देते हैं। जो वो दुख देते हैं तो उसको भुगतने की जो ताकत है, जो क्षमता है, वो भी आपको साथ साथ वो देते हैं, क्योंकि वो खुद आपके साथ होते हैं। ठीक है, उनका हाथ हमेशा आपके सिर पर होता है। तो ये एक संकेत है, क्या आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दर्द, बहुत ज़्यादा पेन सहा है? अगर ऐसा है तो डेफिनेटली ishwar आपके साथ है। इतने सारे नहीं चाहिए हमें, ठीक है।
और देखते हैं, ishwar आपके साथ है, इसका संकेत और क्या हो सकता है? जजमेंट, यहाँ पर जजमेंट का कार्ड और पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। ishwar आपके साथ है गाइस। जब इतना दुख आता है इंसान के ऊपर, जब इतना दुख आता है तो वो कहाँ जाता है? वो भगवान के पास जाता है। भगवान को तो आप पहले से ही मानते थे, लेकिन जब ये दुखों का पहाड़ आपके ऊपर टूटा, जब आप जैसे कि चारों तरफ से टूटने बिखरने लगे, तो कहाँ गए आप? भगवान के ही शरण में गए। उसके ही सामने आप मंदिर में, मस्जिद में, जहाँ पर भी जिस भी आप धर्म को मानते हो, तो आप वहाँ गए और क्या किया आपने? दुआएं मांगी, भगवान को प्रे किया। ये भगवान का संकेत है। दुख में इसलिए रखा क्योंकि वो आपके साथ रहना चाहते थे। अगर आपको दुख ना होता तो आप भगवान को याद ना करते, और आप भगवान को कभी ना भूले। आप भगवान के आसपास हमेशा रहे, भगवान से हमेशा आप कनेक्टेड रहे, इसलिए आपकी ज़िंदगी में ये दुख आते रहे हैं। और भगवान आपके साथ हमेशा रहना चाहते हैं। वो आपको उन दुखों में से इतना कुछ सिखाना चाहते हैं। वो भगवान ऐसा नहीं चाहते कि आप दुखी रहें, भगवान ऐसा चाहते हैं कि वो आपके साथ रहे। और वो साथ कब रहेंगे? जब आप उनको पुकारोगे, जब आप उनको बोलोगे कि भगवान जी दया करो, इस दर्द को कम करो, सहा नहीं चाहता, तकलीफ होती है, तो भगवान जी हमेशा ही आपके आसपास रहते हैं। ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस, ठीक है। वो हमेशा आसपास ही हो तो मुझे पुकारो। मुझे ऐसा लगता है कि पेज ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही कि भगवान चाहते हमेशा आप उनसे कनेक्टेड रहो। भगवान आपको अपना बच्चा मानते हैं। उनकी नज़र में देखो, ये जो पेज ऑफ कप्स की एनर्जी है, ये एक चाइल्डिश एनर्जी है, बच्चे की एनर्जी है, बेबी, ठीक है। तो आप भगवान के बेबी हो, भगवान आपको अपना बच्चा मानते हैं, सबसे प्यारा बच्चा, जो कि बहुत ज़्यादा लॉयल है, जो कि बहुत ज़्यादा काबिल है कि भगवान हमेशा उसके साथ रहे। मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा दर्द और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना आपने किया है, वो चाहे फाइनेंशियली हो चाहे इमोशनली हो, लॉस हुआ है आपका, पैसे अटक गए हैं, किसी को पैसे दिए वापस नहीं मिले हैं, रिश्तों में हमेशा मनमुटाव, रिश्तों में दूरियां, दिल टूट गया, बहुत लॉस से गुजरे हो आप, वो चाहे फाइनेंशियल हो चाहे इमोशनल हो, लेकिन लॉस से आप गुजरे हो। क्योंकि इस दुख में ही आप समझ सकते हो कि सारी चीज़ें इस संसार में नहीं हैं, संसार से परे भी कुछ है और वो ishwar है, वो भगवान है। जब हम हमेशा सुखी रहेंगे, देखो हम हमारे पास सब कुछ है, हम बहुत खुश हैं, बहुत हैप्पी है, कभी आएगी भगवान की याद? नहीं आएगी। इसीलिए दुख आते हैं। भगवान कहते कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम मुझे याद करो। भगवान हमेशा आपके साथ हैं। आपने ये भी महसूस किया होगा हमेशा कि आपको ना हार का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, जीत कम और हार ही ज़्यादा मिलती है आपको, ऐसा भी आपने महसूस किया होगा।
देखो, ishwar आपके साथ है, उन्होंने आपको कभी भी साथ नहीं छोड़ा है, कभी भी नहीं। हमेशा भगवान आपके साथ है। सबसे फेवरेट बच्चे हो आप उनके। और क्या है, चाहे कितने भी दुख आए, देखो इसके नीचे ही ये कार्ड है, चाहे कितने भी दुख आए हो, आपके अंदर उस दुख को सहने की हिम्मत रही है। ये संकेत है कि ishwar आपके साथ है। जो कुछ भी आप खो देते हो, फिर आप इस सर्च में लग जाते हो कि मैंने ये चीज़ क्यों खोई, जो आपको बहुत ज़्यादा प्यारा था, ठीक है, जो चीज़ प्यारी थी, जो इंसान प्यारा था, मैंने उसको क्यों खो दिया। आप एक इनर सर्च में चले जाते हो, जिससे मिलना चाहते, मैं भी यहाँ पर कुछ लोग ऐसे कि जिसने अपने प्यार को खो दिया है, ठीक है, जिससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे उसको खो दिया। और देखो अब एक इनर सर्च में लग जाते हो आपकी ये क्यों हुआ, ठीक है, सब कुछ तो ठीक ठाक चल रहा था, फिर अचानक ऐसे क्या हुआ कि आपने अपनों को ही खो दिया। और जब आप सब कुछ खो देते हो तो तब आप क्या सोचते हो, अपने अंतर्मन से क्या पूछते हो कि मैंने ऐसा क्या कर दिया, क्यों हुआ ये मेरी ज़िंदगी में, मेरे ही साथ क्यों हुआ। हम सवाल करते बार बार भगवान से कि भगवान जी ये मेरे साथ ही क्यों हुआ ये गलत। और तब क्या होता है, आप अपने अंतर्मन से जुड़ने लग जाते हो, आप अपने अंतर्मन से सवाल पूछने लग जाते हो, आप अंदर जाते हो, आप बाहर की दुनिया में नहीं, आप अपने अंदर की दुनिया में जाते हो। ये संकेत है कि ishwar आपके साथ है, क्योंकि उस वक्त आप उस शक्ति से मिलते हो, ठीक है। और तभी से आपकी ज़िंदगी में शुरू होते हैं बदलाव जो आपने पहले कभी देखे नहीं। जब सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था ज़िंदगी में, तब आपने क्या जाना, कुछ नहीं जाना। हम ज़िंदगी में सबसे ग्रो अगर करते हैं तो वो दुख में करते हैं। ये आपको बहुत अटपटा लगेगा, लेकिन हम जब दुख में होते हैं उसके बाद हम पूरी तरह से अंदर से बाहर से बदल जाते हैं। मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि अगर देखो, मैंने साढ़े साती का बहुत अनुभव किया है, दूसरों का भी, मेरा खुद का भी। साढ़े साती में इस कदर हम बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है, जो चारों तरफ से मुसीबतें आती हैं, उसमें हम बहुत सीखते हैं और अपने आप को इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा ग्रो कर पाते हैं। दुख में ही इंसान ग्रो करता है, इनर ग्रोथ उसकी दुख में ही होती है, ठीक है। और जब साढ़े साती के पहले वाला इंसान और साढ़े साती के बाद वाला इंसान आप पहचान नहीं पाओगे, उसमें इतने ज़्यादा चेंजेस, इतने बदलाव आ चुके होते हैं। और साढ़े साती में जब हम दुख में होते हैं तब हम ishwar के और ज़्यादा करीब जाते हैं, हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ होती है, हमारी इनर ग्रोथ होती है। ये संकेत है ishwar आपके साथ है। और यहाँ पर जो लोग भी है, अगर आपने अपने अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस देखे हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप पहले बहुत अलग थे और आज के समय में आप बहुत चेंज हो चुके हो, बहुत बदल चुके हो, तो डेफिनेटली भगवान आपके साथ है। इस दुख के बाद ही हम खुद को बदलना और तराशना शुरू करते हैं। हम पहले से बहुत ज़्यादा शांत हो जाते हैं और बहुत हर चीज़ को गहराई से सोचते हैं, हर चीज़ पर बहुत कड़ी नज़र रखते हैं, गहराई से सोचते हैं, फिर डिसीजन लेते हैं।
जब भी हम ishwar के करीब जाते हैं ना, तो बहुत सारे बदलाव हमारी ज़िंदगी में आते हैं, क्योंकि ishwar की भाषा अलग है, हमारी भाषा अलग है, ishwar की अलग है। और हम तभी उस ishwar की भाषा को समझ पाते हैं जब इन ये सब कुछ हम पार कर जाते हैं। ये आग का दरिया, ये जब हम पार करते हैं ना, तब हम ishwar की भाषा समझने लगते हैं, तब हम ishwar के करीब जाते हैं और ishwar हमारे करीब आते हैं। और जब तक हम खुद को नहीं समझ पाते, जब तक हम हमारे अस्तित्व को नहीं समझ पाते, तब तक हम भगवान को भी नहीं समझ सकते, ठीक है। तो हम खुद को समझें, ठीक है। इसलिए भगवान कुछ ना कुछ ऐसा कर देते हैं, चाहे वो दुख हो, चाहे कोई भी जरिया हो, ताकि हम खुद को पहचान सके, खुद की जो अच्छे गुण हैं हमारे अंदर उसको पहचान सके, खुद खुद को तराश सके, ठीक है। डायमंड बन जाते हैं हम। इतना दुख और इतनी परेशानी कि उसमें से जब आप निखर जाते हो तो एक डायमंड की तरह चमकने लगते हो, और ये संकेत है कि ishwar आपके साथ है। दुश्मन जलने वाले बहुत ज़्यादा होते हैं, चारों तरफ से संघर्ष ही संघर्ष देखना पड़ता है। ज़िद्दीपन, इतना ज़्यादा ज़िद्दीपन आपके बीच में आ जाता है कि मुझे ये काम करना है और मैं करके रहूँगा, जो पहले नहीं होता है, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, एक आकर्षण, जो भी देखेगा बस देखता रह जाएगा। एक एक अलग ही पर्सनैलिटी आपकी बन जाती है, आप खुद को पहचान नहीं पाओगे, इतनी ज़्यादा अलग पर्सनैलिटी आपकी बन जाती है। एक बहुत ही ब्यूटीफुल ऑरा आपका क्रिएट हो जाता है, एक अलग ही ऑरा आपकी आसपास होगा। आपको कोई बोलेगा भी कि यार तेरे साथ जब खड़ा रहता हूँ या रहती हूँ ना, तो कुछ अलग ही मुझे महसूस होता है, कुछ बहुत खास, ठीक है। और एक वक्त तो ऐसा आएगा आपकी ज़िंदगी में कि आपको तो लगेगा कि भगवान होते ही नहीं है। इतना दुख, इतना दर्द आप सहोगे कि आपको लगेगा कि ये सब कुछ छलकपट है यार, कोई भगवान नहीं है। अगर भगवान होते तो इतना दर्द थोड़ी होता, इतनी तकलीफ थोड़ी होती, वो मुझे इस दुख में से बाहर निकालते। इतना ज़्यादा दर्द, रातों का सुकून, नींद, चैन सब गायब। क्या ऐसा कभी आपके साथ हुआ है कि आपको ऐसा विश्वास ही नहीं हो रहा था कि भगवान है इस दुनिया में, क्योंकि दर्द ही इतने हो रहे थे, दुख ही इतने थे आपकी ज़िंदगी में कि आपका विश्वास उठ गया था उस शक्ति के ऊपर से। और वही वक्त सबसे बहुत बड़ा परीक्षा वाला वक्त है आपका। इस वक्त में आप जान पाए कि हाँ, इस दुनिया में ishwar है, तो हो गया काम। रात रात तड़पे हो आप, ठीक है। जिनके भी साथ ishwar है वो बहुत दुखों से गुजारा किया है उन्होंने, बहुत नींदें गायब है, बहुत रातें रोए हैं, बहुत तड़पे हो अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि आपको अपने आप से भगवान मिलाना चाहते हैं, क्योंकि आपको भगवान दूसरों से अलग बनाना चाहते हैं। और यही संकेत है कि ishwar आपके साथ है। और देखो फिर कैसे आप अपने आप से मिल जाओगे, आप वो सारे रास्ते खोल दोगे सक्सेस के।
वहाँ पर ऐसी जगह पर पहुँच जाओगे जहाँ पर आपके जैसा कोई ना दूसरा बन पाया है ना बनेगा। दी सन की एनर्जी है, नेम फेम सब कुछ मिलेगा। सक्सेसफुल, जिस सक्सेस का आप इंतज़ार कर रहे थे वो सक्सेस आपको मिलेगा। और जब ये होगा तब आप मतलब आपके आंसू नहीं रुकेंगे, आप रो दोगे कि हे ishwar तुम मेरे साथ हो और मैं समझ नहीं पाई, मैं समझ नहीं पाया। ये सक्सेस अगर अभी तक आपकी ज़िंदगी में सक्सेस नहीं आए तो आएगा, बहुत जल्द आएगा। अगर ये सब कुछ आपके साथ घटित हो रहा है तो ये भी घटित होगा। ये सक्सेसफुल ज़िंदगी आप जीने वाले हो और बार बार ishwar का शुक्रिया अदा करने वाले हो कि ishwar ये सब कुछ आपकी कृपा से है। आपको उस आग में जला जला कर भगवान ने कुंदन बना के रख दिया आपका, और वो दिन आएगा। अगर अभी तक नहीं आए तो बहुत जल्द आएगा। कुछ लोगों की ज़िंदगी में ये पल आ चुके हैं। आपके अंदर जब आप जाओगे भगवान से प्रे करके, मन ही मन जब मेडिटेशन में जाओगे तो आपको आपके सवालों के जवाब मिलेंगे। जितनी बार आप मेडिटेशन में जाओगे और सवाल करोगे, उन सवालों के जवाब आपको मिलेंगे और आप इस काबिल बनोगे। ishwar आपके साथ है तो इस काबिल बनोगे कि जो भी, जिनको भी ज़रूरत है, जो भी गरीब है, जिनको खाने को नहीं है, आपके मन में अपने आप ही भाव जागने लगेंगे कि उनकी मदद करनी है मुझे, क्योंकि आपके अंदर ishwar है, आपके साथ ishwar है। तो आपको कोई बताएगा नहीं कि आप दान धर्म करो, कोई बताएगा नहीं कि वो भूखे लोग हैं और उनको अन्न दो, आप खुद ही ये सब कुछ करने लगोगे। दुख, जो भी दुखी है दुनिया में, इस संसार में जो लोग दुखी है, जिनको भी आपकी ज़रूरत है, आप भागते जाओगे और उनकी हेल्प करोगे। ये संकेत है कि ishwar आपके साथ है, ठीक है। इसमें से कुछ एक भी बात आपके साथ मैच होती है तो ishwar आपके साथ है, ठीक है। और अगर ऐसा कोई काम है जो आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है और आप करना चाहते हो, तो ऐसा आपको फील होगा बार बार कि कोई अदृश्य शक्ति जैसे कि आपको रोक रही है, पीछे खींच रही है कि नहीं मत करिए, ये तेरे लिए सही नहीं है, तू मत कर। भगवान आपके साथ है, भगवान रोकते हैं आपको, खुद रोकते हैं। जब गलत लोगों के साथ भी आप रहने लगते हो ना, तो भी आपको ये एहसास होता है कि कोई चीज़ आपको रोक रही है। ishwar खुद आपको रोकते हैं। ishwar नहीं चाहते कि आप उन लोगों के साथ रहें। ishwar आपको उन लोगों से दूर कर देते हैं। भले आपको ऐसा लगता हो कि भगवान ने ये क्या कर दिया, जिससे मैंने pyaar किया उसी को दूर कर दिया मेरे से, लेकिन भगवान नहीं चाहते कि आप उन लोगों के साथ रहें। इसलिए कुछ ऐसा घटित कर देते कि वो जो लोग हैं वो खुद ही आपको छोड़कर चले जाते हैं और आपको ऐसा लगता है कि ये मेरी ज़िंदगी में क्या हो रहा है। नहीं, ये सही हो रहा है और ये सिर्फ उस ishwar को पता है कि क्या हो रहा है। ये हम आम इंसान नहीं जान सकते। वो उस शक्ति को पता है कि वो क्या कर रहे हैं, आपके लिए क्या सही है क्या नहीं है, ये उनको पता है, हमें नहीं पता, ठीक है।
अगर ऐसे किसी इंसान से आप मिलने के लिए जाते हो तो बहुत ज़्यादा रुकावटें आएंगी उस काम में, बहुत रुकावटें, और आपको ऐसा लगेगा कि अरे मैं इससे मिलती या मिलता तो मेरा काम बन जाता था यार, लेकिन आप उस इंसान से नहीं मिल पाते हो, बहुत ऑब्स्टिकल्स, बहुत रुकावटें आ जाती है। और आपको तो लगता है कि ये क्या हो गया, आपकी नज़र में वो बात गलत हो गई, आपको लगा कि अगर मैं उससे मिलता या मिलती तो मेरा काम बन जाता था, वो कोई भी काम हो सकता है, लेकिन ishwar नहीं मिलने देते आपको उस इंसान से, क्योंकि उनको पता है कि वो इंसान आपके लिए सही नहीं है, वो चीज़ आपके लिए सही नहीं है। जो भी आपके लिए बुरा है उस हर चीज़ को, उस हर इंसान को भगवान आपसे दूर कर देते हैं। और अब आपके जहन में आएगा कि अगर भगवान नहीं चाहते कि हम उस इंसान के साथ रहे तो फिर भगवान उस इंसान को हमारी ज़िंदगी में क्यों लेकर आते हैं? इसका भी जवाब है, क्योंकि कुछ कर्मा भी तो होता है ना हमारा, कुछ कर्मा होता है, उसको रिलीज़ करना होता है। कुछ कार्मिक लोग होते हैं, वो हमेशा ज़िंदगी में आते हैं और सब कुछ बवाल मचा के चले जाते हैं। ये हमारा कर्मा है और इसलिए उसको आने से भी नहीं रोक सकते, ठीक है, लेकिन उसको हमेशा के लिए रहने नहीं देंगे भगवान, क्योंकि भगवान नहीं चाहते कि उनका बच्चा ऐसे किसी लोगों के साथ रहे जो उसके लिए हमेशा ही घातक रहेंगे, ठीक है। I hope आपको कुछ बातें समझ में आई हो, मैंने पूरी कोशिश की आपको समझाने की। अब देख लेते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है और फिर हम इसको ख़त्म करेंगे। ओके, देखते हैं क्या गाइडेंस है अभी आपके लिए, ishwar आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। ishwar आपको संदेश देना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में कुछ नई शुरुआत होने वाली है, कुछ बिगिनिंग्स होने वाले हैं, कुछ एंड होने वाले हैं और कुछ नया स्टार्ट होने वाला है। अगर कुछ करना चाहते हो आप ज़िंदगी में तो डेफिनेटली ये होने वाला है, कुछ नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में होने जा रही है। उम्मीद नहीं हारनी है। आप एक ऐसे इंसान हो जो जल्दी उम्मीद हार देते हो। भगवान आपसे कहते हैं कि आप उम्मीद मत हारो, भगवान आपके साथ है तो डर किस, किसी बात का नहीं है, ठीक है। होप मत छोड़िएगा जो कुछ भी आप करना चाहते हो। ड्रीम्स, आपके सारे सपने पूरे होने जा रहे हैं। भगवान आपसे कहते हैं कि उनके ऊपर विश्वास रखिए, आपके सारे सपने पूरे होने जा रहे हैं, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।